Hello Friends! Healthy recipes में आपका स्वागत है आज हम स्टफ़ डेट्स मनाने जा रहे हैं So let's start यह हम डेट्स ले लेंगे और इनके पहले सबसे पहले हम सीड्स निकाल लेंगे अब हमने यह सारे सीड्स निकाल लें है अब इसमें से हम एक लेंगे और उसमें सबसे पहले हम बदाम फिल करेंगे यह हम इसमें दो बदाम रख देते हैं और इसको अच्छे से बंद कर देंगे इसके बाद हम इसको चॉकलेट पर चॉकलेट में डिप करना ना करना वह आपकी इच्छ है लेकिन आज हम भी डिप कर रहे हैं और इसको हमें बटर पेपर पे निकाल लेते हैं और इसके ओपर थोड़े से हम चॉप्ट अलमेंट्स टाल देंगे अब हम एक और लेंगे इसमें भी हम अलमेंट्स टाल लेंगे लेकिन इसकी हम कोटिंग नहीं करेंगे अलमेंट्स टाल के इसको हम ऐसे बंद करेंगे और उपर से हम यह इसको चिपका देंगे और इसको भी हम रख देते हैं अब हम एक और डेट लेंगे और यह हमने गरनोला ले लिया है इसमें हम थोड़ा सा हनी डालेंगे और इसको एक बाइंडिंग दे देंगे अब इस डेट में हम एक ग्रैनोला भर देंगे चिपकार के अब इसको अब इसको भी हम चॉकलेट में डालेंगे यह कुकिंग चॉकलेट है कमपाउंड चॉकलेट मिल्क कमपाउंड यह एक्स्ट्रा हम थोड़ा सा यह पर नीचे निकलने देंगे अब इसको भी हम इसके उपर रख देंगे और इस पर थोड़े से हम तिल लगा देंगे अब हम एक और लेंगे इसमें भी हम यह ग्रैनोला का यह हम विदाउट चॉकलेट बना देंगे इसको कवर करके इसके ओपर हम थोड़े से तिल जाओ देंगे अब नेक्स्ट हम यह बांटी डेट्स बनाएंगे इसके लिए हमने यह डेसिकेटिड कोकोनट ले लिया है इसमें हम कंडेंस मिल्क डालके इसके बांडिंग मनाएंगे इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब यह डेट्स में हम इसको फिल कर देंगे अब इसको हम चॉकलेट में लिप कर देते हैं इसके उपर हमें बदाम और अख्रोड का पॉडर है इसको मिक्स किया और पीसा हुआ है और हम एक दूसरी डेट में यह ऐसे ही डालके इसको विदाउट चॉकलेट बनाएंगे यह हमारी बांटी डेट्स पी रेडी है अब हम पिस्ता डेट बनाएंगे उसके लिए हमने एक डेट लेली इसमें हम दो पिस्ते डालेंगे अब हमने यह वाइट कंपाउंड चॉकलेट ले लिए इसमें डालेंगे अब इसको हम और इसके ओपर हमने यह चोटे-चोटे पिस्ते काटके रखी है अब ऐसे ही हम एक और लेंगे और उसमें पिस्ता और साथ में यह जह हमने पाउडर बनाया हुआ है यह दोनों मिक्स करेंगे यह बदाम और अखरोट का पाउडर है इसको हम अच्छे से दबाके अब हम एक कटोरी में हमारे अल्मंट्स कटे हुए किस्ता यह सिसमें स्वीट तिल और थोड़े से एल्मंड और वालनट का पाउडर और यह जो हमने भी मिक्षर बनाया था कोकोनट का यह सब मिक्स कर लेंगे इसमें बाइंडिंग के लिए थोड़ा सा हम कंडेंस मिक और डालेंगे इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब एक डेड़ लेते हैं और इसमें यह मिक्षर डालेंगे इसको अच्छे से बन करेंगे और इसको चॉकलेट में हम डिप करेंगे आच्छे से माज़ए लेज़ताया अच्छे सुआरा कि आचा बाइगे इसको पर अड़ेसे तिल लागा देके अच्छे से मिक्ताओ आचांगे ज़ने यह र ज़बताई तो तो आचानी चालेशए आप ऐसे ही हम एक यह हम विदाउट चॉकलेट बना देने हैं इसके उपर हम ऐसे ही एक बदाम रखेते हैं अब इसकों सर्विंग प्लेट पर ले लेते हैं अब इसकों सर्विंग प्लेट पर ले लेते हैं अब आप ये डेट्स बनाईए और इंजॉय करिए और यदि आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो आप इसको लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करिए